सबको वो देने की कोशिश करो जो आप खुद के लिए चाहते हैं, क्योंकि दुनिया देती नहीं है, लौटाती है। वो वही लौटाती है कहीं ना कहीं से जो आपने दुनिया को दिया है। एक छोटी सी कहानी लेकर आई हूँ। एक ग्वाला रोज अपना एक सेर मक्खन एक दुकान पर बेचा करता था। एक दिन दुकानदार के मन में आया कि मक्खन को तौल कर तो देखूं कि एक सेर है भी या नहीं। जब उसने मक्खन तौला तो वो एक सेर से कम निकला। दुकानदार को बहुत गुस्सा आया। उसने अपना मसला पंचायत में सुलझाने का फैसला किया। पंचों ने ग्वाले से पूछा, क्यों करते हो बेईमानी? किसान ने भोलेपन से कहा, सरकार, मैंने कोई बेईमानी नहीं की। पंचों ने कहा, बेईमानी नहीं हुई तो दिखाओ वो बाट जिससे मक्खन तौलते हो। ग्वाले ने कहा, जी कोई बाट नहीं है मेरे पास। अब तो पंचों को भी गुस्सा आ गया। बोले, अगर बाट नहीं है तो मक्खन कैसे तौलते हो? फिर से वही भोली सूरत बनाकर ग्वाले ने जवाब दिया, सरकार, इस दुकानदार ने कुछ ही दिन पहले मुझसे मक्खन लेना शुरू किया, पर मैं तो कई सालों से इससे सामान लेता रहा हूँ। इसने एक बार जो एक सेर चीनी दी, उसका ही बाट बनाकर मैं उससे मक्खन तौल देता हूँ। अब आप ही बताइए कि गलती किसकी है। दोस्तों, ये जीवन हमें वही लौटाता है जो हम उसे देते हैं। अगर हम चाहते हैं कि हमारे साथ अच्छा हो तो हमें भी अच्छा ही देना होगा, क्योंकि जो बोओगे वही तो काटोगे। धन्यवाद। इंतज़ार रहेगा आपके कमेंट्स का।